दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या bhang हम रोज़ खा सकते हैं, यानी bhola munakka जो है कि डेली हम खा सकते हैं कि नहीं, और हमें डेली खाने चाहिए तो कितना खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए तो कितना नहीं खाना चाहिए या क्यों नहीं खाना चाहिए, ये सभी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों, जो लोग अभी हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और जो पहले से ही सब्सक्राइब कर, कर चुके हैं वो लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें और कमेंट में ज़रूर बताया करें कि ये हमारा वीडियो कैसा लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सवाल ये आता है कि क्या हम bhang डेली खा सकते हैं? तो दोस्तों, इसके लिए हम आपको एक, एक ही दो तरह के जवाब देंगे। तो पहला जवाब ये है कि आप डेली खा सकते हैं, बट उसमें एक चीज़ आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। पहला कि आप इसको डेली खा सकते हैं, लेकिन इसका डोज आपको कम लेना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ज़्यादा डोज आप न लें, आधा से एक गोली के ऊपर न लें। यानी देखिए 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 ये जो पैकेट आप लोगों को दिख रहा है सामने, इस पैकेट के में एक एक पैकेट एक एक गोली होता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है आपको, आधी या एक, अगर नए पर्सन हो तो आधा से भी कम, अगर नहीं थोड़ा पुराने हो गए हों, ज़्यादा दिन से खा रहे हैं तो एक गोली से ऊपर ज़्यादा डोज अपना मत बनाइए, क्योंकि ज़्यादा बनाने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। या तो फिर आप ज़्यादा खा भी रहे हैं तो डेली ना खाएं, ठीक है। डेली खाने से भी आपको नुकसान हो सकता है। इसकी वजह से मैं आपको बता दूं कि अगर आप bhang का सेवन अगर डेली आप करना चाहते हैं तो डेली कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको इसका डोज कम लेना पड़ेगा, क्योंकि bhang khane se जितना ज़्यादा प्रॉफिट होता है उतना ज़्यादा आपको नुकसान भी होने का चांस रहता है। ये बात आप लोग गांठ बांध कर सुन लीजिए, ठीक है। दोस्तों, आपको बता दें कि bhang एक औषधि है, मतलब एक आयुर्वेदिक औषधि है। इससे जितना ज़्यादा प्रॉफिट होता है वो तो आपको मैं बताया हूँ, आगे भी बताऊँगा। लेकिन उसमें कुछ बीमारियाँ भी होती हैं, और बीमारियाँ कोई ऐसी बीमारियाँ नहीं होती हैं जो कि आपको इसको खाने से आपको अंदर में कोई तकलीफ़ हो, लेकिन कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जिससे कि आप जो है कि हमेशा के लिए परेशान भी हो सकते हैं। यानी कि बहुत ख़तरनाक भी होती है इसमें बीमारियां, और बहुत ख़तरनाक बीमारियों को ये सही भी करता है, ठीक है। तो इसके वजह से आप इसका सेवन बड़े ही सावधानी से, बड़े सरल तरीके से इसको करना है। और दोस्तों, आपको बता दूं कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि bhang खाने का सही तरीका क्या है। ये नेक्स्ट वीडियो आने वाला वीडियो हमारा यही रहेगा कि bhang खाने का सही तरीका क्या है, bhola munakka खाने का सही तरीका क्या है। मैं ये तरीका आपको बताऊंगा पूरा कंप्लीट।
तो आप लोग थोड़ा वेट करें और इस वीडियो में बस इतना ही बताना चाहूँगा। अगर आप डेली अगर भांग खाना चाहते हैं तो इसका डोज आप कम से कम लेने की कोशिश करें, एक गोली से ज़्यादा बढ़ने की कोशिश न करें। अगर जो पहले से खा रहा है वो भी थोड़ा सावधान हो जाए। और पिछले वीडियो में भी बताया था मैंने कि इसको थोड़ा सावधानी बरते, ज़्यादा यूज ना करें। अगर आप इसको एक तरह से दवा के रूप में अगर यूज करना चाहते हैं तो, अगर नशा के रूप में यूज करना चाहते हैं भैया, नशा अगर करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा ले सकते हैं, बट इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर कोई बीमारी आपको होती है तो इसमें किसी की कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी, आप स्वयं इसके ज़िम्मेदार होंगे। क्योंकि आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इससे क्या-क्या बीमारियां होती हैं, वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं। तो वो, वो वीडियो आप लोग भी वेट कीजिए। अगर वो वीडियो आप लोग देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि वास्तव में इतना ख़तरनाक भी बीमारी इस bhang se hota hai. तो इसकी वजह से आप लोग थोड़ा सावधानी बरतें, वेट करें, मैं बताऊंगा कि क्या बीमारी इससे होने वाली है। और दूसरा चीज़, आप लोग डेली यूज अगर कर रहे हैं तो कम लें, अन्यथा डेली यूज bhang न करें। Okay, thank you.